हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Silai Machine Wale में। आज हमारे पास है jack f4 और इसमें आया है Error E1। और ये Error E1 क्यों आता है हम पहले जान लेते हैं। देखिए, जो ये हमारा नीडल पोजीशन होती है, इसमें अगर धागा अटक जाए, मतलब जो ये राउंड घूमता है, इसमें अगर धागा अटक जाए और ये पूरा राउंड नहीं ले पाए तो इसमें Error E1 आ जाता है। दूसरी बात, इसके शटर में अगर धागा फंस जाए और शटर पूरा राउंड नहीं ले पाए तो Error E1 आ जाता है। और अगर आप ज़्यादा ओवर मोटा कपड़ा ले लो तो भी अगर ये पूरा नहीं घूम पाए और मोटर पे लोड आ जाए तो Error E1 आ जाता है। अब ये डेंजरस बात नहीं होती है, नॉर्मल होती है, ये हर मशीन में, मतलब हर jack f4 में आ जाता है। तो इसे निकाला कैसे जाता है, तो देखिए इसे निकालने का तरीका एकदम इजी होता है, बहुत ही आसानी से हम इसे निकाल सकते हैं। देखिए जैसे मशीन अभी चालू है तो हमें क्या करना है, यहाँ पर आना है, जो हमारा ये वाला हिस्सा है ऑफ ऑन का, इसे हमें ऑफ करना है। तो देखिए मीटर पे आपको ऑफ लिखा जाएगा, कुछ 10 सेकंड लेता है, 10 सेकंड के अंदर अंदर आपको ऑफ लिखा आ जाएगा और मशीन का पावर एकदम से ख़त्म हो जाएगा। देखिए मशीन का पावर पूरा ख़त्म हो गया, चट करके एक आवाज़ आई और मशीन बंद हो गई। हमें इसके बाद 5 सेकंड का वेट करना है। 5 सेकंड के बाद हम इस बटन को वापस चालू करेंगे। देखिए जैसे हम बटन चालू करेंगे मशीन की लाइट चालू हो जाएगी और ये जो चक्का था पूरा राउंड ले लिया और यहाँ पर मीटर शुरू हो गया और यहाँ पे पी डैश आ गया, तो मशीन हमारी चालू हो गई। अब हम मशीन चलाकर देखते हैं। देखिए मशीन बराबर काम कर रही है और ये बटन भी बराबर काम करने लगा है। तो दोस्तों हमने इस वीडियो में सीखा कि Error E1 को कैसे निकाला जाता है। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल Silai Machine Wale का बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें। मिलते हैं किसी और वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।